Arham Academy में आपका स्वागत है। आज बात बिहार बोर्ड के प्रस्तावित एग्ज़ाम की। बिहार बोर्ड का इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम एक फरवरी से चौदह फरवरी तक और मैट्रिक का एग्ज़ाम सत्रह फरवरी से चौबीस फरवरी तक प्रस्तावित है। और माननीय शिक्षा मंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल से आज यानी दिनांक तेरह जनवरी 2022 को ये सूचना दी है कि निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार ही एग्ज़ाम होंगे। किसी भी तरह के संदेह की गुंजाइश नहीं है। जो बिहार बोर्ड के अध्यक्ष की कार्यशैली को जानते हैं उन्हें कोई शक नहीं होगा कि वो अपना काम समय पे करा लेते हैं। और पिछले बार जब अन्य बोर्ड के एग्ज़ाम नहीं हो पाए थे उस समय भी बिहार बोर्ड ने अपना एग्ज़ाम समय से कराया और रिज़ल्ट भी निर्धारित समय पे दे दिया और इसके लिए पूरे भारत में इसको पुरस्कार भी मिला था। तो इस बार भी बिहार बोर्ड अलर्ट है और किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है। हर एग्ज़ाम सेंटर के लिए केंद्राधीक्षक का चयन हो चुका है और हर केंद्र पे किसी भी तरह की गड़बड़ी, जैसे क्या गड़बड़ी होती है, एडमिट कार्ड जो इशू होता है तो उसमें बहुत बच्चों के फ़ोटो सही नहीं होते हैं, या लड़के के एडमिट कार्ड पे लड़की का फ़ोटो हो जाता है, या ऐसा फ़ोटो आ जाता है जो पहचाना नहीं जा सकता है, अस्पष्ट होता है। तो इस तरह का अगर कोई गड़बड़ी है एडमिट कार्ड पे तो उसको सुधार किया जा सकता है। बस स्टूडेंट को करना क्या है, कोई एक फ़ोटो युक्त पहचान पत्र लेके जाना है एग्ज़ाम सेंटर पे, एग्ज़ामिनेशन के दिन ही जाना है। अब फ़ोटो युक्त पहचान पत्र क्या होगा, जैसे आधार कार्ड होगा, वोटर आईडी कार्ड होगा, या ड्राइविंग लाइसेंस होगा, या पैन नंबर, पैन कार्ड होगा, या पासपोर्ट होगा, या किसी बैंक का फ़ोटो लगा हुआ पासबुक होगा। इसमें से कोई एक दस्तावेज़ अगर स्टूडेंट लेके जाएगा तो जो सीएस होंगे, केंद्राधीक्षक, केंद्राधीक्षक समझ लीजिए जो परीक्षा केंद्र का संचालन करा, करता है, कराता है, हेडमास्टर के पास नहीं जाना है, अपने स्कूल के हेडमास्टर से नहीं कराना है, केंद्राधीक्षक से कराना है। केंद्राधीक्षक को अपना वैलिड आईडी प्रूफ देंगे और एडमिट कार्ड देंगे, कहेंगे कि ये गड़बड़ी है और केंद्राधीक्षक उसको वेरीफाई करेंगे, अटेस्ट करेंगे। उसके बाद वह एडमिट कार्ड जो है उसकी छाया प्रति और वैलिड आईडी कार्ड है इसकी छाया प्रति एंड्रॉयड ऐप से लेकर के उसे एडमिट कार्ड करेक्शन लिंक के माध्यम से अपलोड कर दिया जाएगा। हर सेंटर पे एक कंप्यूटर ऑपरेटर या एंड्रॉयड ऐप ऑपरेट करने के लिए सक्षम व्यक्ति या टीचर की नियुक्ति की गई है और उसकी ट्रेनिंग दी जा रही है। बिहार बोर्ड के द्वारा प्रमंडल वाइज व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है और उस ग्रुप में उस संबंधित कर्मी की ट्रेनिंग होगी जो परीक्षा सेंटर पर रह के समय से बच्चे के एडमिट कार्ड में किसी भी तरह की गड़बड़ी होने पे उसे सुधार करने के लिए online admit card correction link के माध्यम से काम करेगा। और हर डेट में हर सब्जेक्ट वाइज और पाली वाइज, दो पालियों में परीक्षा होगी, प्रथम और द्वितीय, तो तिथिवार, विषयवार और पालीवार अनुपस्थित, निष्कासित और प्रवेश पत्र में सुधार हेतु जो भी जानकारी होगी उसको ससमय अपलोड करेगा। ये ऑनलाइन मॉनिटरिंग की व्यवस्था है जो बिहार बोर्ड के द्वारा की गई है। पिछले बार भी की गई थी, इस बार भी की गई है। ऐसा इसलिए किया गया है कि किसी भी छोटी सी प्रॉब्लम को इशू बना करके कोई बड़ा आंदोलन न किया जाए और एग्ज़ाम को बाधित करने का प्रयास न किया जाए। बिहार बोर्ड पूरी तरह अलर्ट है, पूरी मशीनरी लगी हुई है। परीक्षा समय से होगी, बहुत कम समय है। आप केवल और केवल अपने अध्ययन पे ध्यान दीजिए, पढ़े हुए चीज़ों को रिवाइज़ कीजिए अधिक से अधिक, ताकि कम से कम समय में अच्छे से अच्छे एग्ज़ाम आप दे सकें और अच्छे से पास कर सकें। अफवाहों पे ध्यान मत दें, परीक्षा समय पे होने जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।